Hello students, welcome to all of you in BDS Public School and Academy Badesra. Students, आज की इस वीडियो में मैं आपको सिंथेटिक फाइबर और प्लास्टिक के बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस बताने वाली हूँ और ये क्वेश्चंस बहुत ही इजी क्वेश्चंस होंगे और पॉलीमर और प्लास्टिक के बारे में मैं आपको ऐसी ऐसी चीजें बताऊँगी जो आपके घरों में भी यूज होते हैं डेली लाइफ में, लेकिन आपको पता नहीं होता है ये कौन से प्लास्टिक है, किस टाइप के पॉलीमर हैं ये। तो मैं पॉलीमर बोले जा रही हूँ। सबसे पहले तो हम यही जान लेते हैं पॉलीमर्स क्या होते हैं, मोनोमर क्या होते हैं। Question first is what is called monomer? Answer, it is a smallest unit which is repeated over again and again and form a big unit is called monomer. ये एक सबसे छोटी यूनिट होती है जिसको आप अगर बार बार रिपीट करते हो ना, जोड़ते जाते हो बार बार, तो एक बड़ी यूनिट बन जाती है। तो मोनोमर क्या होगी? स्मॉलेस्ट यूनिट। जैसे हम जो माला बनाते हैं, छोटे छोटे मनके होते हैं, वो पिरोते हैं तो बड़ी एक माला बन जाती है। जब छोटे छोटे जो मनके हैं बार बार हम उसको पिरो रहे हैं लगातार, तो वो सबसे छोटी यूनिट जो एक मनका होगा वो क्या होगा? Monomer. And question second is what is called polymer? It is a big unit which is form by repeated addition of monomer. जो स्मॉल यूनिट थी मोनोमर, जब उसको आप बार बार जोड़ते हो तो एक बड़ी यूनिट बन जाती है और उसको क्या बोलेंगे? पॉलीमर। जैसे मन के आप माल बार बार पिरोगे तो एक बड़ी माला बन जाएगी, वो आप किसका एग्जाम्पल ले सकते हो? पॉलीमर का। Question third is which polymer is use for making water pipe? जो घरों में आपके पानी की पाइप होती है वो किसकी बनी होती है, कौन से पॉलीमर की बनी होती है, कौन सा पॉलीमर आप यूज करते हो? आंसर इज पीवीसी। मैंने यहाँ पे पीवीसी बताया। And question fourth is which polymer is use for covering of copper wire? जो कॉपर की वायर होती है घरों में, उसके ऊपर एक प्लास्टिक सी की कवर की होती है लेयर, तो वो कौन सा प्लास्टिक है? पीवीसी ही है वो। आप ये भी अब सोचोगे कि पीवीसी है क्या? Question fifth is what is the full form of PVC? Answer is polyvinyl chloride. ये एक पॉलीमर होता है, एक प्लास्टिक होता है ये polyvinyl chloride. And question six is which polymer is use for making handle of cooking utensil? आपके जो रसोई घर में कुकिंग यूटेंसिल जैसे प्रेशर कुकर है, उसका जो हैंडल है ब्लैक ब्लैक कलर की एक लेयर चढ़ी होती है वो हैंडल पकड़ने के लिए ताकि गर्म ना लगे, वो किस प्लास्टिक का, किस पॉलीमर का बना होता है? Answer is Bakelite. Question seven is which polymer is use for making switch and plug? जो स्विच घरों में और प्लग है वो कौन से पॉलीमर से बनी है? Answer is Bakelite.
Question eight is which polymer is use for making non stick cookware. कुछ ऐसे बर्तन होते हैं जिनके ऊपर खाना हमारा चिपकता नहीं है, तो वो बर्तन कौन से पॉलीमर के बने होते हैं? नॉन स्टिक कुकवेयर, खाना बनाने वाले रसोई घर के बर्तन जो कि जिनके ऊपर खाना चिपकता नहीं है। Answer is Teflon. And question 9 is which polymer is use for making unbreakable cookware. जो अनब्रेकेबल कुकवेयर जैसे ट्रे वगैरह होती हैं, बहुत ही सख्त होती हैं, मजबूत और अनब्रेकेबल, टूटती नहीं है वो, रसोई घर का जो भी डिनर सेट है जैसे, वो कौन से पॉलीमर का बना है? Answer is melamine. And question 10 is what are thermoplastic. Thermoplastic क्या होते हैं? Answer those plastic which can be moulded again and again on heating and then cooling. वो प्लास्टिक जिनको आप हीट करके बार बार यूज कर सकते हो और बाद में उसको फिर कूल कर दें, हीट करके उसको फिर बाद में कूल कर दे, दूसरी शेप दे दे उसको। तो जो प्लास्टिक आप हीट करके बार बार यूज कर सकते हो, दूसरी शेप दे सकते हो उसको, माउल्डेड अगेन एंड अगेन, दूसरी शेप कन्वर्ट कर सकते हो उसकी, और कुछ नई चीजें बना सकते हो, तो उन प्लास्टिक को बोलते हैं थर्मोप्लास्टिक। इसके साथ ही है व्हाट आर थर्मोसेटिंग प्लास्टिक, वो इसका रिवर्स होगा thermosetting plastic. Those plastic which can not be moulded again and again on heating, जिसको आप बार बार, एक बार जैसे कुछ चीज बन गई वो खराब हो गई, आप उसको हीट करके दोबारा दूसरे चीज नहीं बना सकते हो उसको अगेन, तो वो कौन से प्लास्टिक होंगे? थर्मोसेटिंग प्लास्टिक। तो स्टूडेंट्स ये थे हमारे आज के क्वेश्चन, और आगे फिर हम लेके आएंगे ऐसे ही question. So thank you guys.